नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज के इस वीडियो में ट्रिग्नोमेट्री के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे। तो वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों से एक बात कहना चाहूँगा कि जिन दोस्तों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और पास में जो बेल आइकन होता है उसको भी ज़रूर दबा लें। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। तो गाइस देखिए, पहला क्वेश्चन है कॉस स्क्वायर पच्चीस प्लस कॉस स्क्वायर पैंसठ बटे साइन स्क्वायर सत्ताईस प्लस साइन स्क्वायर तिरसठ। तो इसको कैसे सॉल्व करेंगे? देखिए कॉस स्क्वायर पच्चीस को क्या लिख सकते हैं, तो कॉस स्क्वायर पच्चीस को क्या लिख सकते हैं, पैंसठ प्लस, या ऐसे लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर पच्चीस को लिख सकते हैं कॉस स्क्वायर नब्बे माइनस पच्चीस या नब्बे माइनस पैंसठ, क्योंकि नब्बे से पच्चीस जाएगा तो आपका कितना बचेगा, नब्बे से पैंसठ जाएगा तो आपका कितना बचेगा पच्चीस, और आगे ऐसे ही लिखा रहने देते हैं कॉस स्क्वायर पैंसठ और बटे में साइन स्क्वायर सत्ताईस को क्या लिख सकते हैं, तो साइन स्क्वायर को लिख सकते हैं नब्बे माइनस तिरसठ, ये लिख सकते हैं क्योंकि नब्बे से तिरसठ घटाएंगे तो आपका सत्ताईस ही आएगा, फिर प्लस साइन स्क्वायर तिरसठ ये हो जाएगा। अब कॉस नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा, तो ये हो जाएगा साइन स्क्वायर पच्चीस प्लस कॉस स्क्वायर पच्चीस और बटे में ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर तिरसठ और प्लस साइन स्क्वायर तिरसठ। इसकी वैल्यू कितनी होगी, ऊपर वाले की एक होगी और नीचे वाले की वैल्यू क्या होगी, एक, तो एक बटे एक मतलब आपका आंसर आ जाएगा एक। Option D is right answer. देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, साइन दस बटे कॉस अस्सी plus sec thirty one into sine उनसठ डिग्री। तो इसको क्या करेंगे, सबसे पहले आगे का पोर्शन सॉल्व करेंगे। साइन टेन को क्या लिख सकते हैं, तो साइन टेन को लिख सकते हैं साइन नब्बे माइनस एट्टी और बटे में कॉस एट्टी को ऐसे ही रखा रहने देंगे और प्लस आपका क्या है सेक थर्टी वन और इंटू साइन फिफ्टी नाइन डिग्री। तो साइन फिफ्टी नाइन डिग्री को क्या लिख सकते हैं, sine fifty sorry ninety minus thirty one, okay ये लिख सकते हैं क्योंकि नब्बे से इकतीस घटाएंगे तो आपका उनसठ ही तो बचेगा। अब देखिए साइन नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, तो कॉस एट्टी बटे कॉस एट्टी ये हो जाएगा और प्लस सेक थर्टी को क्या लिख सकते हैं, one upon cos thirty one. अब इंटू साइन नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, तो कॉस थर्टी वन ये हो जाएगा। तो कॉस थर्टी वन से कॉस कॉस थर्टी वन कटा, कॉस एट्टी से कॉस एट्टी कटा, तो आपका क्या आ जाएगा वन प्लस वन, मतलब आपका आंसर क्या आ जाएगा दो। Option B is right answer. अगला देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, sine thirty five degree into cos fifty five plus cos thirty five और साइन थर्टी फाइव। कॉस पैंतीस को क्या लिख सकते हैं, तो ये लिख सॉरी साइन थर्टी फाइव को क्या लिख सकते हैं, साइन नाइन्टी माइनस फिफ्टी फाइव ये लिख सकते हैं, क्योंकि नब्बे से पचपन घटाएंगे तो आपका पैंतीस आ जाएगा। और कॉस थर्टी फाइव को क्या लिख सकते हैं, कॉस नाइन्टी माइनस फिफ्टी फाइव ये लिख सकते हैं, क्योंकि नब्बे से पचपन घटाएंगे तो आपका पैंतीस आएगा। और गाइस साइन नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, कॉस थीटा, तो ये हो जाएगा कॉस फिफ्टी फाइव डिग्री। और आगे मल्टीप्लाई में भी कॉस फिफ्टी फाइव है तो कॉस स्क्वायर पचपन डिग्री प्लस आगे लगा है प्लस। अब देखिए कॉस नब्बे माइनस थीटा क्या होता है, साइन थीटा, तो साइन फिफ्टी फाइव डिग्री और आगे मल्टीप्लाई में भी ये फिफ्टी फाइव डिग्री तो स्क्वायर हो जाएगा। अब देखिए sine square theta plus cos square theta की वैल्यू क्या होती है, एक होती है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा, एक। Option A is right answer. अगला क्वेश्चन है, यदि sine theta plus cos theta is equal to सात बटे पाँच तो sine into cos sorry sine theta into cos theta की वैल्यू बतानी है। तो हम लोग क्या करेंगे, दोनों पक्षों का स्क्वायर कर देंगे, sine theta plus cos theta का होल स्क्वायर और सात बटे पाँच का होल स्क्वायर। तो ए प्लस बी का होल स्क्वायर क्या होता है, A square plus B square plus two A B. तो यहाँ से आ जाएगा sine square theta plus cos square theta plus two sine theta into cos theta, ये हो जाएगा। और सात बटे पाँच का होल स्क्वायर किया है तो उनचास बटे पच्चीस से आ जाएगा आपका ये। अब sine square theta plus cos square theta की वैल्यू क्या होती है, एक होती है, और प्लस ये हो जाएगा two sine theta into cos theta is equal to उनचास बटे पच्चीस। अब पक्षांतर करेंगे तो two sine theta into cos theta क्या आ जाएगा, उनचास बटे पच्चीस माइनस एक। अब एलसीएम लेंगे तो आपका कितना एलसीएम आएगा, पच्चीस, ऊपर आ जाएगा फोर्टी नाइन माइनस पच्चीस, फोर्टी नाइन से पच्चीस जाएगा तो आपका आ जाएगा ट्वेंटी फोर बटे पच्चीस। मतलब आपकी आ गई two sine theta into cos theta की वैल्यू क्या आ गई, चौबीस बटे पच्चीस। तो हमें निकालना है sine theta into cos theta की वैल्यू, तो ये दो चला जाएगा नीचे की तरफ, तो आपका आ जाएगा चौबीस बटे पचास, चौबीस बटे पचास आपका आंसर आ जाएगा। क्या आ जाएगा, चौबीस बटे पचास। तो दो से अगर काटेंगे चौबीस बटे पचास तो आपका आ जाएगा बारह बटे पच्चीस, बारह बटे पच्चीस आपका आंसर आ जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। अगला क्वेश्चन है आपका बहुत ही सिंपल सा है, sine theta plus cos theta बटे sine theta minus cos theta is equal to सात है, तो टेन थीटा की वैल्यू बतानी है। तो कैसे करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे और सात बटे एक कर लेंगे, तो ये हो जाएगा sine theta plus cos theta is equal to क्या आ जाएगा, seven sine theta minus seven cos theta, क्योंकि सात का multiply sine theta minus cos theta में होगा। तो आप पक्षांतर करेंगे तो seven sine theta Minus sine theta is equal to cos theta और माइनस का सात उधर जाएगा, माइनस सात कॉस थीटा क्या आ जाएगा, उधर जाएगा तो प्लस में हो जाएगा, तो ये हो जाएगा। अब सेवन साइन थीटा से साइन थीटा जाएगा तो six sine theta is equal to eight cos theta, तो हमें टेन थीटा की वैल्यू बतानी है। तो यहाँ से आपका आ जाएगा साइन थीटा बटे कॉस थीटा क्या हो जाएगा आठ बटे छः। साइन थीटा बटे कॉस थीटा क्या होता है, टेन थीटा होता है, तो tan theta is equal to क्या आ जाएगा आठ बटे छः, दो से काटेंगे तो चार बटे तीन is right answer, option B is right answer. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू, धन्यवाद, आपका दिन शुभ रहे।